Hello engineers, welcome to the next session. इस सेशन में हम इस पाइप Vice Assembly को बनाने वाले हैं। एक एक पार्ट्स को पहले बनाएंगे, उसके बाद हम इसको असेंबल करेंगे, उसके बाद हम इसको एक्सप्लोड करेंगे और फिर थोड़ा सा हम इसको एनिमेट भी करेंगे। ठीक है, सी, तो ये एनिमेशन ऑफ द एक्सप्लोजन है। इसमें टोटल 10 कंपोनेंट बनाने हैं और 3 नट जो है हम लोगों को रेडीमेड लेना है। ओके, और ये रहा इसका ड्राइंग। तो देख लीजिए, बिल्कुल भी इजी मेथड से मैंने बताया है। स्क्वायर थ्रेड आप कैसे बना सकते हो, एक्सटर्नल और यहाँ इंटरनल, वो भी बताया है मैंने। इसको असेंबल कैसे करना है प्रॉपरली ये भी बताया है मैंने, और इसको एक्सप्लोड भी कैसे करना है ये भी बताया है मैंने। और थोड़ा सा आप एनिमेशन, तो एक एक मिनट को जरा गौर से देखो, समझो और लेक्चर खत्म होने के बाद प्रैक्टिस करो, नहीं तो भूल जाओगे फिर, समझे। चलिए फिर इसकी शुरुआत हम लोग करेंगे, ठीक। अच्छे से देखो, भागना नहीं। इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा SolidWorks full premium course के बारे में बताना चाहता हूं। इस कोर्स को अच्छे से कंप्लीट करने के बाद आप एक mechanical डिजाइन इंजीनियर बन सकते हो और किसी भी कंपनी में आप एक एज ए डिजाइन इंजीनियर काम कर सकते हो। याद रखिए, मैंने इस कोर्स में 300 से ज्यादा लेक्चर्स दिए हैं। सारे लेक्चर्स को प्रॉपरली स्टडी करनी होगी आपको, और जो भी असाइनमेंट्स मैंने प्रैक्टिस करवाया है हर एक चैप्टर के बाद में, वो भी आपको बनाना होगा। मैंने इस कोर्स के साथ में बुक और प्रैक्टिस असाइनमेंट्स दे दिया है, ठीक है। कोर्स के लास्ट में मैंने इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स भी करवाए हैं, वो भी आपको कंप्लीट करनी होगी। कभी कोई परेशानी आती है या कोई डाउट पूछना होगा तो डायरेक्ट मुझसे बात कीजिए। हमने सारे कोर्स में one to one doubt clearing sessions रखे हैं। कोर्स कंप्लीट होने के बाद आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। मैंने digitalCAD App का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप अभी इंस्टॉल कीजिए और खुद देखिए कि किस क्वालिटी का कंटेंट है हमारे सारे कोर्सेज का। तो चलिए हम लोग अभी इस सेशन को कंप्लीट करते हैं। ओके, तो चलिए गौर से देखिए इस शीट को और शुरुआत करेंगे इस पार्ट से। ये देख लीजिए, इसका नाम है फिक्स्ड जॉ। इसमें 3 व्यू दिया गया है। ये रहेगा मेरा टॉप व्यू, ये मेरा फ्रंट व्यू, ये मेरा साइड व्यू। ज़रूरत पड़े तो आप इसको भी देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा गौर से देखेंगे तो ये टेक्सचर दिख रहा है, ये भी कैसे करना है वो भी बताता हूँ, ठीक है। टोटल हमें 10-11 पार्ट्स बनाने हैं। ये जो 11वां नंबर का नट है वो हम रेडीमेड यूज करेंगे, बाकी 10 पार्ट हमें खुद बनाना है। तो चलिए फिर यहाँ से हम शुरुआत कर लेते हैं। ये देख लीजिए, बिल्कुल सिंपल सा पार्ट है। मैं SolidWorks में जाता हूँ, स्केच, ये लिया मैंने फ्रंट प्लेन, और यहाँ हम लोगों को 2 सेंटर लाइंस ले लेने हैं इन्फिनाइट वाले।
Vertical, horizontal, okay okay. एक रेक्टेंगल ले लेते हैं कुछ इस तरह से, राइट क्लिक सेलेक्ट, इसको ऐसे करके हम पहले सिमेट्रिक कर लेंगे। गुड। अब देखिए इसका टोटल लेंथ कितना है, 212, दिख रहा है ना, 212, कुछ इस तरह से ले लेते हैं, 212 एंटर। और इसका टोटल हाइट देखिए 25, ये हम 25 ले लेंगे। अगला क्या है, ये बनाना है, नथिंग टू वरी, आप ऐसे करके भी ले सकते हैं। सी ऐसा ऐसा ऐसा, राइट क्लिक करके सेलेक्ट कीजिए, यहाँ से आप मिरर कीजिए, ओके। अब इसका भी डायमेंशन हम डाल देते हैं। सी ये टोटल हाइट 44, यहाँ से यहाँ तक हम 44 ले लेंगे, ओके। फिर ये मेरा 36 का रहेगा, यहाँ से यहाँ तक हम 36 लेंगे, गुड। ये भी 36 का है, ओके। और ये 34, ये आ चुका 34 ऑलरेडी, तो हमें वो डालने की ज़रूरत नहीं, बस 45 डाल देना है इन दोनों के बीच का एंगल, ये 45 डिग्री का डाल दिए। सी बाकी और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर दो होल ले लेता हूँ, सर्कल ले लेंगे फिलहाल, एक ये रहा, इसको मिरर कर लेते हैं। मैं बिल्कुल शॉर्ट में बताता हूँ और आसान भी बताता हूँ, ठीक है। इसका डायमीटर आप देख सकते हो 13 का है, आप इसका डायमीटर 13 ले लो, ओके। और ये रहा ऊपर से 22 का, यहाँ से यहाँ तक हम 22 ले लेंगे, गुड। और इधर से इधर कितना है, तो इधर से नहीं दिया हुआ है, यहाँ से यहाँ तक का कितना है, सो यहाँ कुछ पता नहीं चल रहा, तो फिलहाल हम ऐसे ही रहने देते हैं, या 22 बाय 22 का लेना है तो ले सकते हैं, ठीक है। असेंबली के टाइम पे हम देखेंगे अगर कुछ गड़बड़ी आई तो हम उसको ठीक कर पाएंगे, ठीक। तो मैं इधर से भी 22 ले लेता हूँ, बाकी का बाद में देखेंगे क्या है क्या नहीं, सो ठीक है। इतना काम हो चुका है। फिलेट का काम हम बाद में करेंगे। यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ और यहाँ लेना है तो ले लेते हैं। चलो यहाँ से फिलेट ले लिया, कितने का है, 8 रेडियस, यहाँ पर आप 8 डाल दो। मैंने इसको सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट किया, और यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, दोनों को ले लेना है, ठीक है। इधर भी ले लेना है और इधर भी ले लेना है, बस इतना कर दिए, ओके। और ये देखिए 5 का है, तो मैं यहाँ से 5 डाल देता हूँ इधर, 5, देन इस तरह से मैंने इसको सेलेक्ट किया, ओके ओके। जितनी ज़रूरत है मैंने वो ले लिया है, बाद में देखेंगे इसका क्या लोकेशन है असेंबली में, पता चल जाएगा फिर।
आ नथिंग टू वरी, ये देखिए 48 दिया हुआ है, तो हमें उसके लिए ज़्यादा चिंता नहीं करनी। तो आपको ये क्या करना है, 22 को डिलीट करना है और सेंटर से हम 48 डाल देते हैं। सी आ ऑलमोस्ट मैंने बराबर ही लिया था, फिर देख लो। <laughs> यानी यहाँ से यहाँ 22 ले लो या फिर यहाँ से यहाँ 48, देख लीजिए बराबर आ गया। तो मैंने जाने अनजाने में सही ही लिया था, ठीक है। चलिए फिर ये हो चुका हमारा दिया हुआ है, तो इसीलिए ड्राइंग को प्रॉपरली रीड करना बेहद ज़रूरी है। ओके चलिए इधर का तो काम हमारा हो चुका। अब मैं यहाँ फिनिश करता हूँ, स्पेस और आइसोमेट्रिक फीचर लेता हूँ, ये लिया। अभी गौर से देखिए इस रीजन को हम सेलेक्ट करेंगे, कितना में एक्सट्रूजन करना है ये देख लीजिए 63 दिया हुआ है, तो आपको यहाँ 63 लेना होगा और आप यहाँ मिड प्लेन भी ले सकते हो। ओके समझे। और फिर मैं यहाँ पर जाता हूँ, स्केच, इसको सेलेक्ट किया। अब ज़रा गौर से देखेंगे, इस रीजन को लेंगे, इसकी थिकनेस कितनी है ये देखिए 17.3, तो आप इसकी थिकनेस डाल दो 17.3 की, और ऑफसेट इसका आधा यानी 14.2, मतलब सेंटर से ले रहे हैं ना, तो आधा हमें ऑफसेट करना होगा यहाँ से। तो आप यहाँ पर 28.4 डिवाइडेड बाय 2 कर दो, ये देख लो परफेक्ट आ गया, सी एंड then okay. और उसी तरीके से हम फिर से इधर भी ले लेते हैं, आप इसको फ्लिप कर दीजिए, ऑफसेट में जाइए और अगेन उसी तरीके से twenty eight point, sorry, twenty eight point four divided by two कर दो, डायरेक्शन को फ्लिप कर दो, ये देख लीजिए। ओके सी आ, लगता है थोड़ा सा मैंने इसको गड़बड़ किया, पहला वाला थोड़ा सा चेक करना पड़ेगा। सत्रह पॉइंट थ्री और यहाँ पर जो है गड़बड़ हो गया, देख लीजिए, तो 14.2 रहेगा ना इसका। ओके ये देखो परफेक्ट आ गया। सी अभी आपको लगता है बाबा कलर वलर डालना है, यहाँ पर आयरन वगैरह भी ले सकते हो, इस तरह के टेक्सचर के लिए हम कुछ भी ले सकते हैं। चलिए आप यहाँ अपीयरेंस में जाइए और अपीयरेंस में जाइए, यहाँ से मेटल लीजिए, मेटल में आप कुछ भी लीजिए बट कास्टिंग लीजिए, ठीक है, कास्ट आयरन ही ले लेते हैं। और ये देख लो कास्ट आयरन, डबल क्लिक कर दो, सी ये ब्लैक कलर में आ गया, but we can change the colour. यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो और यहाँ से आपको जो भी कलर लगता है आप ले लो। सी इस तरह का कलर आप ले सकते हो। ब्राइटनेस बढ़ानी है बढ़ा सकते हो। सी ये देख लीजिए, यहाँ से हम ब्राइटनेस बढ़ाएंगे, अदरवाइज आप कुछ अलग कलर भी ले सकते हैं। ब्लू कलर लेना है ले लीजिए, but we can control everything, हमारे लिए कोई ऐसा कुछ नहीं कि नहीं कर सकते। तो यहाँ से भी आप बढ़ा सकते हो। सी ये देखो ब्राइटनेस बढ़ाते जाइएगा तो आपका ऐसा कुछ होता जाएगा, ठीक है। एक और चीज ये जो दिया हुआ है, इससे टेक्सचर को हम स्केल कर सकते हैं, यानी बड़ा कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। सी देखिए इसका जो टेक्सचर है आप बड़ा कर सकते हो, ये देख लो। छोटा करना है आप इसके टेक्सचर को छोटा भी कर सकते हो। सी ये देखो बड़ा करना है बड़ा कर दो, तो ये बड़ा अच्छा लगता है। जितना बड़ा आपको टेक्सचर रखना है आप रखिए। See and then say okay to it, okay. See और क्या बच गया है देख लीजिए। अभी इस साइड से काम हो गया मेरा, अभी टॉप से ये रहा हमारा, देख लीजिए यहाँ पर चैम्फर भी वन इंटू फोर्टी फाइव का। तो सिंपल सा मैं पहले होल ले लेता हूँ, सिंपल सा होल ले लूँगा, तेरह डायमीटर का है, ठीक है। और यहाँ पर हर एक, अ, एज में हमारा 0.5 का फिलेट दिया गया है। मैं इस फेस को सेलेक्ट करता हूँ, होल विजार्ड। होल विजार्ड में ये सिंपल वाला होल ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ से आपको तेरह लेना है। अगर यहाँ तेरह नहीं मिल रहा है, एनसी मैट्रिक भी आप ले सकते हो, आईएसओ भी ले सकते हो। आईएसओ में देखते हैं क्या क्या है, सो ये देख लीजिए, ये सब भी है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप एनसी मैट्रिक का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ शो कस्टम साइजिंग में जाके आप तेरह कर दो और यहाँ आपको कर देना अप टू नेक्स्ट। बाकी और कुछ नहीं करना है, बात हो गई ख़त्म, फिनिश। पोजीशन में जाते हैं, ये लिया मैंने पहला वाला और ये लिया मैंने दूसरा वाला। डिस्टेंस डालना है आप डालिए, सिंगल स्केप करो, इसको सेलेक्ट किया, कंट्रोल, इसको सेलेक्ट करो और इसको सेलेक्ट करो। पहले तो आप हॉरिजॉन्टली अलाइन कर दो और यहां से आपको क्या करना है सो देख लीजिए। ये देखो 86 86 का है, डाल देते हैं यहाँ 86, 86 का एक साइड और दूसरे साइड भी 86 का ले लो। अगर सेंटर लाइन लेते तो हम सिमेट्रिक कर सकते थे, कोई इशू नहीं। ये देख लीजिए हमारा काम हो गया, यस ओके। और दूसरा काम है यहां पर चैम्फर डालना है। ये देखो वन इंटू फोर्टी फाइव का चैम्फर डालना है, ऊपर नीचे नहीं डालना है। तो यही होल में ही हम डाल सकते हैं, समझे। यहां से अगर मैं नियर साइड काउंटर संक ले लूं तो यहां से ये तेरह की जगह चौदह करना होगा और ये जो एंगल है वो हमें 45 डिग्री मतलब कुछ ऐसा रखना पड़ेगा, नहीं तो यहां 90 ही रहने दो, दोनों साइड मिला के ऐसा कुछ। तो एक्स्ट्रा हमें चैम्फर लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सी ये देख लीजिए हमारा चैम्फर आ चुका। तो होल में भी नियर साइड काउंटर संक का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप ये ले सकते हो। बस एक का है तो हमें तेरह की जगह ऊपर चौदह करना पड़ेगा और 45 डिग्री मतलब दोनों मिला के 90 डिग्री, तो यहाँ पर ये मैंने डाल दिया है, ठीक है। नहीं तो आप चैम्फर ले लो, ये ऑप्शन है, बस याद रखिएगा।
तो ये ये काम तो हो गया बॉस हमारा। अभी देख लीजिए इधर इधर हर जगह पर यहाँ 0.5 mm का फिलेट दिया गया। You can see here, समझे ना। तो मैं डायरेक्ट क्या करता हूँ, फिलेट ले लेता हूँ 0.5, सेलेक्ट दिस फेस और दिस फेस ले सकते हो। ये देखिए यहाँ यहाँ भी फिलेट है, इसलिए मैंने डायरेक्ट फेस को सेलेक्ट कर लिया, काम खत्म। ओके है ना, आप चाहो तो यहां पर भी ले सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं आएगी, समझे ना। सो लेकिन हमें एक्स्ट्रा कुछ दिमाग नहीं लगाना इसमें। सी ये हमारा पहला पार्ट ऑलमोस्ट खत्म हुआ, बन के तैयार। देख लीजिए, और कुछ नहीं करना इसमें, आ, बस चलो ये हो चुका। अब हम इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। कंट्रोल एस प्रेस करेंगे। यहां पे हम एक नया फोल्डर बनाते हैं पाइप Vice Assembly का, ठीक है। Pipe vice assembly, enter enter. Part number one, ये देखिए इसका नाम है फिक्स्ड जॉ। यहां पर आपको फिक्स्ड जॉ, इंटर। ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया कंप्लीट। चलिए अच्छा, आप अगर देखें इसका कलर वलर तो याद रखिएगा तो अच्छा रहेगा, है ना। जैसे कि ये मेरा सिलेक्टेड था, अभी मैं इसको डीसेलेक्ट कर देता हूं, यहां पर जाता हूं। जो भी कलर आपको लगता है नंबर याद रखिएगा, नहीं तो यह स्टैंडर्ड कलर आप ले सकते हो। मैं ये वाला ले रहा हूं बस। येलो चाहते हो तो येलो भी ले सकते हो, नो इश्यू। सी याद रखिएगा ये वाला, तो आप ओके कर दो। और यहां से हम लोगों को प्लेन व्हाइट ले लेना है। सी तो जैसा आपको लगता है सही ले लीजिए, नो प्रॉब्लम, ठीक है। कलर आप कभी भी चेंज कर सकते हैं। प्रेस कंट्रोल एस। चलिए इसको मैं क्लोज करता हूं और दूसरे पार्ट को देखते हैं। दूसरा पार्ट कौन सा है बॉस, यहां से जरा गौर से देखिएगा। ये ये अच्छा, ये दूसरा पार्ट मैंने पहले बना दिया, ठीक है, कोई इश्यू नहीं। चलिए इसको बनाते हैं। ये मूवेबल जॉ है, ठीक है, सिंपल सा है, जरा गौर से देखो इसको। इसको पहले बनाना है हम लोगों को। New file part then okay, और यहां से डायरेक्ट हम एक्सट्रूजन ले सकते हैं, या तो फिर आप पहले स्केच भी ले लो, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। यहां हम लोगों को सेंटर लाइन ले लेने हैं, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल, इस तरह से। Then okay, then close it. Simple सा एक रेक्टेंगल ले लो पहले, कुछ इस तरह से। राइट क्लिक सेलेक्ट सेलेक्ट करके आपको सिमेट्रिक कर लेना है, डायमेंशन टोटल डाल देना है 78 70, तो इसकी जो विड्थ है वो 78 है, ओके, और ये मेरा 70 का है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या है सो देख लीजिए, ये हमें बनाना है स्टेप्स तीन तीन का है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल। टोटल हाइट इसकी जो है वो 27 की है, इधर से एक साइड 27, दूसरे साइड 27, ये 27 27 कितना होता है देख लेते हैं। एक और रेक्टेंगल में ले लेता हूं यहां से, नहीं तो ये लेने की ज़रूरत भी नहीं है। चलिए मैंने यहां से शुरुआत किया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, आ, कुछ देख लेते हैं क्या है सो। आ, एक दो तीन चार पाँच छः, वन सेकेंड, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। तो हम लोगों को कुछ इस तरह से लेना पड़ेगा, देखते हैं कितना होता है सो। और ये जो सब है उन सबको आप इक्वल कर दो यार, ये रहा इक्वल, समझे। अभी मैं इसको मिरर कर लेता हूं, दोनों सबको सेलेक्ट करता हूं, ये लिया मिरर, यहां से हम लोगों को मिरर कर लेना है कुछ इस तरह से, देन ओके सी। अब देखते हैं इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, या तो फिर एक ही साइड डाल देते हैं 27, और ये मेरा 3 रहेगा, बस एक को डाल दिया मैंने 3, बाकी सबका ऑटोमेटिक आ गया 3। अब जो होगा आगे देखेंगे फिर इस तरह से, ठीक है, देख लेते हैं। और इन सबको भी मैं यहाँ इक्वल कर देता हूँ, सी, और ये मेरा भाग रहा है तो इसके साथ भी सेलेक्ट करके हम इक्वल कर देंगे। हाँ यस, ये एक्स्ट्रा हो गया हमारा, तो बस इसको हम मिरर कर लेते हैं फिर से। ओके, इस लाइन को हम डिलीट करेंगे थोड़ा और एक सिंगल लाइन ले लेते हैं। Finally done I think. Height measure करके चेक कर लेते हैं, ये देख लीजिए 27, नौ तिया सत्ताईस। तो बस इतना ही हमें करना है। आपको डालना है तो डालो, ऐसे कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन डाल दीजिए 27 का। See perfectly done. Okay finish. Space isometric, यहां से हम लोगों को इस रीजन को कैप्चर करना है। और इसका थिकनेस कितना है बॉस, ये देखिए 24 का है, मैं यहाँ 24 डाल दूंगा और आप यहाँ से मिड प्लेन ले लो। ओके, ये पहला काम हो गया। यहाँ से ये ले लो, ये ले लिया, यहाँ पर चले जाओ और इधर मैंने यही कलर लिया था तो इसमें भी डाल देते हैं और इसका भी टेक्सचर थोड़ा सा बड़ा कर दो। सी कुछ इस तरह से हो रहा है। कलर चेंज करना है कर सकते हो, दूसरा कलर लेना है ले लो, नो इशू। मैंने इसके लिए ये कलर लिया, ठीक है। ओके, ओके, और क्या है इसमें, यहाँ पर देखिए कुछ कटआउट्स करने हैं मुझे, ये कटआउट करना है, उसके बाद ये होल्स ले लेंगे हम। सेलेक्ट किया स्केच, यहाँ पर हम क्या करते हैं, एक सर्कल ले लेते हैं कुछ इस तरह से, और सेंटर लाइन ले लेंगे, और मैं इसको मिरर कर लूंगा। ओके, अगला क्या है सो देख लीजिए, 47.8, 47.8 और इसका डायमीटर 28, ये रहेगा मेरा 28। स्केप करता हूं, select this point, this point, this point, ये रहा हॉरिजॉन्टल। सी, ये देख लीजिए। Finish, space, isometric, extruded cut, up to next. Okay, ये देख लीजिए। ओके, नेक्स्ट होल 17 diameter, deep 25, tip angle 120। मैं इस फेस को सेलेक्ट करता हूं, होल विजार्ड, यहां पे जाता हूं, 17 डायमीटर 25 डेप्थ, तो आपको यहां 17 डालना होगा क्योंकि यहां आपको 17 मिलेगा नहीं, ठीक है। तो आपको कस्टम में ऑन करके ये लेना होगा। अप टू नेक्स्ट नहीं चलेगा, ब्लाइंड लेना पड़ेगा 25, ये देख लीजिए। और यहाँ 25 के बाद हम लोगों को एक और चीज का ध्यान रखना, ये 120, ये टिप एंगल पोजीशन यहाँ सेंटर में क्लिक कर देना है। अब क्योंकि मैंने यहाँ इसको ऑन किया हुआ है, ये नियर साइड काउंटर संक, इसको ऑन ऑफ करना होगा क्योंकि यहां पर कोई चैम्फर नहीं है, ठीक है। ओके, सी, आप चाहो तो इसको सेक्शन करके देख सकते हो। ये देख लीजिए, बीचों बीच में टिप एंगल आ गया, समझे। सेव कर लेते हैं। एक और होल है छोटा सा, इसका नाम है movable jaw, movable jaw, enter. अच्छा, एक और होल लेना है हम लोगों को छोटा सा, ये देख लीजिए, इधर से 30.5, इधर से 12। आप डायरेक्ट इसको सेलेक्ट कीजिए, होल में जाइए और यहाँ 3 का लेना है, ये मेरा 3 रहेगा और ये मेरा थ्रू ऑल रहेगा। पोजीशन इधर कुछ कितना डायमेंशन है, 30.5 एंड 12, ये लेता हूं 12 और ये लेना है 30.5।
Then okay. आपको अगर यहाँ से हिडन करना है तो कर लीजिए। सी कुछ इस तरह से आ रहा है। ओके, ये हमारा काम हो चुका है। बस इस पार्ट में तो इतना ही है। सी सी मूवेबल जो हमारा कंप्लीटेड। ओके, अगर आपको सेम कलर रखना है पिछले टाइम जैसा तो आप यहां से रख सकते हो, नो प्रॉब्लम। आप इसको यहां पे क्लिक कर दो, सेम हो जाएगा। Then okay, see save it. Texture का साइज मैंने पहले ही बड़ा किया हुआ है, यहां से भी आप कर सकते हो। सी कम छोटा बड़ा जो रखना रखिए, नो प्रॉब्लम। और यहां से तो हम लोग पहले से ही जानते ही हैं। आप डबल क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये वाला एक्टिव हो जाता है। सी तो जैसा आपको लगता है दोनों जगहों से आप कर सकते हो। ठीक है, ये वाला बटन एडिट अपीयरेंस का है। चलिए ये मेरा हो गया पहला, दूसरा पार्ट, और अब हम चलेंगे तीसरे पार्ट में। This is connecting wedge. इसको तो आप एक झटके में बना लो, चलेगा? ठीक है। ये देखिए 22 डायमीटर है इसका। चलिए एक ही बार में हम बना लेते हैं पार्ट। ओके, यहां से हम लोगों को टॉप प्लेन लेना है, दो सेंटर लाइन इधर से और ऐसा। सी कितने सर्कल चाहिए? यहां पे दो सर्कल चाहिए, यहां पर भी दो, यहां पर भी दो। चलिए ले लेते हैं, एक दो एक दो, राइट क्लिक सेलेक्ट, दोनों को सेलेक्ट करेंगे, मिरर एंटिटी इस तरह से मैंने ले लिया। फिनिश। डायमेंशन कितना है? सेंटर टू सेंटर 48 का है, तो यहां से हमें 48 लेना होगा। ओके, और ये 22 का है और ये 34 का है, ये मेरा 22 होगा और ये मेरा 34 का होगा। गुड। और ये वाला लेना है, ये देखिए अगेन 22 है और ये 38 का है, ये मेरा 22 रहेगा। आप चाहो तो इसके बराबर में इक्वल कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। यार ये मेरा 38 का रहेगा, बस ज़्यादा कुछ फर्क नहीं है। 34 ये 38। अगर ये डायमेंशन आप नहीं दिखाना चाहते तो आप इक्वल कर दो 22 का, इन दोनों को मैं इक्वल कर देता हूं, समझ गए? चलिए ओके, अब क्या है, लाइन लेना, राइट क्लिक सेलेक्ट फिनिश, इसको हम मिरर करेंगे।
और फिर कंट्रोल अगेन मिरर, ठीक है। चलिए फिनिश करते हैं स्पेस और आइसोमेट्रिक। यहां से हम फीचर एक्सट्रूजन। अभी देखिए टोटल हाइट कितनी, ये देखिए 35 की है, तीनों का 35 ही लेना है, तो इसको, इसको और इसको 35, एंड देन यहां आपको मिड प्लेन कर देना है, ओके। और मैं यहां से स्केच को सेलेक्ट करता हूं और फिर से हम इसको और इसको ले लेते हैं। कितना है इसका, 31, यहां से हम लोगों को 31 लेना होगा और ये लिया मैंने, देन ओके। चलिए यहां से वाइट प्लेन, यहां से अगेन वही, और यहां से हम वही कलर ले लेते हैं, again the same colour, just click, अब सॉरी वन सेकेंड, फिर से लेना होगा। आ, यहां पर जाएंगे, इसका हम स्केल थोड़ा बड़ा कर देते हैं। See as per your requirement आप कर सकते हो ऐसा। ये हो गया हमारा। अच्छा, यहां पर स्क्वायर थ्रेडिंग लिया गया है, तो स्क्वायर थ्रेडिंग हम इसकी मदद से लेने वाले हैं, refer spindle screw for cutting, ये जो दिख रहा है ये लेने वाले हैं हम यहां से, समझे। तो नथिंग टू वरी, ये जो तीन बाय तीन दिया हुआ है रेफरेंस के लिए दिया हुआ है, हाइट 150, ये तो इसका है, खैर हम लोग ले सकते हैं, दिखाता हूं कैसे करना है। सो उससे पहले ठीक है मैं कटिंग कर लेता हूं। ये लिया मैंने, इसको पहले ही हम लोगों को क्या करना होगा, कन्वर्ट करना होगा और फिनिश। और यहां हम लोगों को कर्व में जाना है, ये रहेगा हेलिक्स। अब देखिए जो पिच इसका रहेगा वही पिच उसका रहेगा, पिच 6 का रहेगा, ठीक है। रिवॉल्यूशन 25 की कोई जरूरत नहीं है, बस पिच हमें 25 चाहिए। और रिवॉल्यूशन कितना चाहिए, सॉरी पिच हमारा 6 का है। आप डायरेक्शन को नीचे कर सकते हो, रिवर्स डायरेक्शन, और जितना रिवॉल्यूशन लगे आप ले लो इधर से, आर पार हो जाना चाहिए बस। ये देख लो आर पार हो गया। पिच हमारा 6 का है, आप 9-10 का रिवॉल्यूशन ले लो, क्लॉकवाइज और काउंटर क्लॉकवाइज। मैंने यहां पर क्लॉकवाइज लिया है। ये हम स्टार्ट एंगल, स्टार्ट एंगल देख लीजिए, यहां 90 डिग्री दिया है, इसको भी हम 90 डिग्री ही रख लेते हैं। चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये रिवॉल्यूशन आर पार हो गया है।
आप चाहो तो इसको काउंटर क्लॉकवाइज कर सकते हो, देखते हैं फिट नहीं हुआ तो हम उसको चेंज भी कर सकते हैं। ये देख लीजिए हमने हेलिक्स बना लिया है। अब हमें क्या करना है, सो देखिए इसमें ये देख लो, इस जगह पर मुझे एक प्रोफाइल बनाना होगा तीन बाय तीन का, क्योंकि पिच दिया हुआ है छः का, तो इसका आधा लेना पड़ता है। मैं यहाँ फ्रंट प्लेन में जाता हूँ, स्केच, एक रेक्टेंगल बनाना होगा, आप फ्रंट प्लेन को ले सकते हो, स्केच में चले जाओ, ठीक है। और ज़रा ध्यान से देखिए, यहाँ पर मुझे एक रेक्टेंगल की ज़रूरत होगी। इस तरह से स्केप करता हूँ इसको और इसको, दोनों को हम कर देंगे इक्वल, ये रिलेशंस में ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। और इस कोने को पकड़ूंगा और इस हेलिक्स को पकड़ूंगा, यहां से पियर्स कर दो, और यहां पर हम करेंगे थ्री एम एम, ओके बस, क्योंकि ये मटेरियल हमारा कट आउट होना चाहिए। बस इतना होने के बाद आपको यहां से फिनिश करना है, स्वैप कट, और इस हेलिक्स को सेलेक्ट कर लेना है। ये देख लीजिए, एक और चीज का ध्यान रखिए, ये जो है ना अलाइन विद द फेस, इसको ऑन रखिएगा, समझे, इसको आपको ऑन रखना है, ओके। मर्ज टेंजेंट वगैरह नहीं करेंगे तो भी चलेगा, but align with the end faces आपको ऑन रखना है, समझे। इस तरह से आपको ऑन रखिए, बस बाकी ओके कर दीजिए। ये देख लो हमारा ये काम हो चुका है। अच्छा एक और चीज, अब हम इसको कर देते हैं hide, don't delete it, hide करना है। सी यहां पे हमारा स्पिंडल जाने वाला है, ओके। चलिए अभी हम इसमें थोड़ा सा फिलेट डाल देते हैं। ये देखिए दो दो का फिलेट है, ये लिया फिलेट, तो यहां पर हम लोगों को दो दो लेना है, टू एम एम। देन आप इस फेस को ले लो, नो प्रॉब्लम। ये लगता है गलत हो जाएगा फेस लेना, एज लेते हैं। ये एज हो गया, ये एज हो गया, और फिर ये एज ले लो और ये एज ले लो और ये ले लो, ओके गुड, देख लो। अच्छा यहां पर बाकी रह गया है तो इसको भी ले लेते हैं कुछ इस तरह से, ओके सी हो गया। इसका नाम है कनेक्टिंग वेज। सेव करेंगे, तीसरा नंबर का पार्ट कनेक्टिंग वेज, एंटर। चलिए इतने सारे पार्ट्स हो गए, तीन पार्ट हमारे मेन मेन हो गए। अब बाकी का देखते हैं और कौन सा है, ये ले लेते हैं स्पिंडल स्क्रू या स्क्रू स्पिंडल आप इसको बोल सकते हो। चलिए फिर शुरुआत करते हैं।
पार्ट लिया, ओके किया, स्केच, फ्रंट प्लेन। मन करे तो यहां से सेंटर लाइन ले लीजिए, ओके, क्लोज इट। अब यहां आपको लाइन लेना है कुछ इस तरह से, ओके। उसके बाद इधर आ जाओ, उसके बाद आपको इधर आना है, उसके बाद फिर से ऐसे, फिर उसके बाद ऐसा, फिर उसके बाद ऐसा, ऐसा और ऐसा। राइट क्लिक करके सेलेक्ट, डायमेंशन डालते हैं। ये टोटल बत्तीस, सेलेक्ट सेलेक्ट, ये रहेगा मेरा थर्टी टू और ये मेरा है थर्टी फोर, ओके। नाउ ट्वेंटी फोर, ये हमारा टोटल ट्वेंटी फोर और ये मेरा टोटल बीस और ये दस, तीस, यहां से आपको तीस ले लेना है, गुड। और ये मेरा सत्रह का है, सेवनटीन, ओके। ये मेरा एक सौ पचास का है, वन फिफ्टी, गुड। एक और काम हमें कर लेना है, ये देखिए यहां पर एक सर्कुलर दिया वन पॉइंट फाइव का, यहां से हम लोग ले लेंगे वन पॉइंट फाइव रेडियस, मतलब तीन का डायमीटर, और यहां से यहां तक ये दस का लिया गया है, गुड। बाकी इसमें भी पिछले टाइम जैसा ही हम लोगों को थ्रेड बनाना है, स्क्वायर थ्रेड, समझे? बस इतना ही लेना है। यहां पर भी चैम्फर है वन इंटू फोर्टी फाइव, यहां टू इंटू फोर्टी फाइव, ठीक है, ले लेते हैं। ये लिया वन, डिस्टेंस एंड डिस्टेंस और एंगल और distance one into forty five, okay. और यहां पर जो लेना है टू इंटू फोर्टी फाइव, टू ले लेता हूं, एंगल एंड डिस्टेंस का ऑन करना है, ये लिया टू इंटू फोर्टी फाइव, ओके। एक और काम, यहां पर ट्रिम कुछ इस तरह से, बस फिनिश, स्पेस आइसोमेट्रिक, यहां से हम लोगों को रिवॉल्व कर लेना है, सी। और इसमें हम ले लेंगे क्रोमियम प्लेट, समझे ना, खूबसूरत दिखता है इसलिए मैं इसको यूज करता हूं, बाकी आपकी मर्जी है, आप लें तो दूसरा भी ले सकते हो। इसका नाम है चौथे नंबर का पार्ट स्क्रू स्पिंडल।
ओके, और क्या बाकी रह गया इसमें? ये cutout, space isometric front plane sketch. यहां पे हम एक सर्कल ले लेंगे और डायमीटर इसका 13 का है। ओके, एक और काम, 18, यहां से लेकर के यहां तक हमें 18 ले लेना है। स्केप करेंगे सिंगल, इस पॉइंट को पकड़िए, ओरिजिन को पकड़िए, horizontally align, finish, space isometric extruded cut, यहां से through all both side. Okay, see क्या बाकी रह गया? और थ्रेडिंग, बस कोई दिक्कत नहीं है। इस पे जाता हूं स्केच, और यहां से हम लोगों को इसको कन्वर्ट कर लेना है, फिनिश, और यहां पर चले जाइए हेलिक्स में, इसको आपको फ्लिप कर देना है इस साइड। टोटल 150, इसका जो रिवॉल्यूशन नहीं चाहिए मुझे, हाइट एंड रिवॉल्यूशन नहीं चाहिए, हाइट एंड पिच चाहिए। हाइट कितना है बॉस? 150, और पिच कितना है? 6 का ऑलरेडी है। स्टार्ट एंगल 90, बस इतना काफी है हमारे लिए। ओके, अब हम लोगों को क्या करना है, फ्रंट प्लेन ले लेना है। स्पेस करके मैं देख लेता हूं किधर से जाना है, सो फ्रंट प्लेन ही चलेगा। ओके, यहां से देखिए हम लोगों को एक रेक्टेंगल बनाना पड़ेगा। नहीं नहीं, फ्रंट से नहीं चलेगा, टॉप से चलेगा। टॉप लेना होगा हम लोगों को, टॉप स्केच सी, ये हमारा सही जगह रहेगा, समझे ना। रेक्टेंगल यहां पर मैं बना देता हूं तीन बाय तीन का एक रेक्टेंगल, इक्वल करेंगे पहले, और मैं इस एंड को पकड़ता हूं और इसको पकड़ लिया, पियर्स, और तीन बाय तीन का कर देते हैं 3 सी, देन ओके। अब यहां हम लोगों को करना है स्वैप कट, ये रहा हमारा। उसी तरीके से आपको align with the end faces on रखना है और ओके कर देना है। ये देख लीजिए हमारा बनके तैयार है, और हेलिक्स को हाइड कर देंगे। सी, क्लियर हो गया? Okay, this is done. 6 का पिच का मतलब क्या होता है सो समझो, यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस पिच, तो ये 3 और ये 3, 3 3 कर लेंगे तभी वो 6 का पिच बनेगा, समझे? स्पेस आइसोमेट्रिक। और आप इसको सेव कर लो। इसमें तो इतना ही है बॉस, और कुछ नहीं है। यहां पर ये एंड होना चाहिए, ओपनिंग रहेगा यहां से। चलिए, और ये हमारा हो गया कंप्लीट। और इसमें कुछ भी नहीं दिख रहा है मुझे। ये चैम्फर मैंने ले लिया, इसको आप क्लोज कर दो। ये पार्ट हो गया। अगला कौन सा है, ये वाला देख लेते हैं। Moving pin part, then okay. Again हमें स्केच में जाना है, फ्रंट प्लेन। उसी तरीके से हमें सेंटर लाइंस ले लेने हैं, एक दो, ओके क्लोज इट। ध्यान से देखिए, एक लाइन ले लेता हूं मैं पहले, ऐसा ऐसा सी, उसके बाद छोटा सा, उसके बाद यहां ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा जाना है हम लोगों को, और थोड़ा टेपर जाना है, ठीक है। फिर आपको आर्क लेना है, वापस आइए, आर्क हो जाएगा। फिर आपको राउंड लेना है, राउंड, ये हमारा काम हो गया। आप यहां तक जाके टच कर सकते हो, राइट क्लिक करके सेलेक्ट, इस सेंटर को पकड़ के आप इसके बराबर में कोइंसिडेंट कर दो। अब डायमेंशन डालेंगे हम लोग, चलेगा? चलिए टोटल लेंथ देख लीजिए इसका टोटल, या तो ये 6 का है, ये 13 का है। इसको, इसको पकड़ के हम 6 लेंगे, इसको और इसको हम 13 लेंगे, I am sorry 13, और ये जो है 63.5, 63.5, 63.5, और इसको हम थोड़ा आगे करेंगे। ये कितना लेंथ दिया है ये कुछ पता नहीं चल रहा है, यहाँ पर एम सिक्स डाल दिया है, थ्रेडिंग है ये है 6 का बाई 6 का है। <laughs> मुझे लग रहा है ये 6 का ही होगा। अच्छा देखते हैं बाद में कैसा है क्या होता है सो। और ये हमारा 6 का है, दिस इज 6। बाकी सारे डायमेंशन को हमें डाल लेना है। इसका रेडियस 10.16, रेडियस हमें 10.16, ओके। इसका रेडियस देखिए 4 दिया हुआ है, 4, और ये देखिए 7.5, ये बाद में लेंगे हम, थोड़ा सा एक रेक्टेंगल यहां से पकड़ के ऐसा ले लो, तो यहां से यहां तक 7.5, ओके। और ये मेरा ओनली 5, गुड। इसका देख लीजिए 12.5 दिया हुआ है, 12.5 टोटल, हाफ लेना है, 12.5, गुड। उसके बाद ये देख लो मेरा 10 का दिया हुआ है, मतलब यहां से यहां तक आपको 10 ले लेना है। एक एक करके डालते चला जा रहा हूं, ज्यादा आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। और ये देखिए टोटल 30 का है, मतलब यहां से लेकर के यहां तक हमें 30 ले लेना है, ओके। और ये देखिए 22.88, 22.88 यहां तक, 22.88 सी। ये हमारा इधर का काम तो हो गया है बॉस, बट इधर का जो है डिस्टेंस हमें वो पता नहीं चल रहा है, तो ये हम 6 ले ही लेते हैं। यहाँ पे कुछ दिख तो नहीं रहा, बट ये 5 का है, ये 6 का है, ये कितना ले लूँ, नॉट शोइंग प्रॉपरली, बट चलिए हम यहाँ पर अपने मर्जी से 10 का ले लेते हैं। कम ज़्यादा हुआ तो हम बाद में उसको ठीक कर लेंगे। ये कुछ ज़्यादा दिख रहा है तो मैं यहाँ पर 7 लेके चेक करता हूँ, 7 और 6 का ही रख लो यार, कोई इशू नहीं, चलो ठीक है, ठीक है। ये तो हमारा काम हो गया। आप चाहो तो इसको ट्रिम भी कर सकते हो, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। फिलेट का काम हम बाद में कर लेंगे। स्पेस एंड आइसोमेट्रिक, यहां से फीचर रिवॉल्व, इसको लेंगे, इसको लेंगे, इसको लेंगे और इसको लेंगे, और यहां आपको रिवॉल्यूशन एक्सिस डालना है, ये देख लीजिए। ओके सी चलेगा। तो इस तरह से हम कर सकते हैं। और यहां पर आपको जो लेना है ले लीजिए। आ, क्रोमियम लेना है, बट इसका कलर हम थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, कुछ इस तरह से ले लो सी, और little bit darker see, otherwise इस तरह से भी आप डार्क कर सकते हो पूरा, नहीं तो मैंने इसको ऐसे कर दिया, थोड़ा सा डार्क ले लूंगा, ठीक है। ओके नाउ सी, अब फिलेट की बात करते हैं। देखिए यहां पर 0.45 का चैम्फर, उससे पहले आप चाहो तो यहां पर थ्रेडिंग डाल सकते हो। कौन सा? कॉस्मेटिक थ्रेड, क्योंकि यहां डिटेल थ्रेड नहीं दिख रहा है। आप चाहो तो डाल सकते हो।
कॉस्मेटिक थ्रेड यहाँ पर होता है हमारा, इंसर्ट एनोटेशन कॉस्मेटिक थ्रेड M6 का, आ, यहाँ पर दिया होगा M6, किधर है बॉस? ये लिया मैंने M6 का, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अप टू नेक्स्ट है, ओके। दिख नहीं रहा, आप यहाँ पे चले जाओ ऑप्शन, ये रहा document properties, detailings, shaded cosmetic thread on कर देंगे। सी चैम्फर डालना है, आप डालिए 0.5 इंटू 45, 0.5, और यहां मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, ओके। अगला क्या है, फिलेट्स। ये देखिए 0.5 का हर जगह पर फिलेट्स लिया गया है, तो मैं यहां पर 0.5 का फिलेट ले लूंगा। किसको किसको लेना है, इसको लेना है और इसको भी लेना है, बाकी मुझे नहीं दिख रहा कहीं। ओके सी, ये देख लीजिए हमारा बन के तैयार है। अगर थोड़ा सा और डार्क करना है तो कर लो, नहीं तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा ये, समझे क्या। तो यहाँ पर जाता हूं मैं, इसका कलर मैं थोड़ा सा अलग कर देता हूँ, रेड नहीं चलेगा, ग्रीन, चलो इस कलर का मैं ले लेता हूँ, ठीक है, ओके। अदरवाइज कोई कलर नहीं रखोगे तो भी चलेगा, ये ठीक ठाक दिख रहा है तो ओके कर दो। चलो इसको सेव कर लेते हैं हम। पांचवा नंबर का पार्ट, ये हमारा मूविंग पिन रहेगा, M O V moving pin, enter. छोटे छोटे पार्ट्स हैं अभी, बाकी का काम हो जाएगा हमारा, सिंपल है। सी क्लोज करते हैं, मूविंग पिन हो गया। और ये three M M pin seven point, अच्छा पार्ट नंबर सात है क्या ये, और कौन सा पार्ट है, नॉब। अच्छा ये थ्री एम एम पिन, मतलब कुछ नहीं करना है, सर्कल लेके एक्सट्रूजन कर लेंगे, डायरेक्ट एक्सट्रूजन इसको लेंगे, circle diameter three, okay finish. Extrusion कितना चाहिए, ट्वेंटी सिक्स, देन ओके। तो यहां से हम लोग प्लेन वाइट और इधर जाके क्रोमियम प्लेट, थोड़ा बहुत अगर आपको चाहिए 0.2 का इधर फिलेट दिया हुआ है, 0.2, select this face, okay save it. छठा नंबर का पार्ट थ्री एम एम पिन, इसका नाम थ्री एम एम पिन, ओके ये हो गया। उसके बाद माउंटिंग पिन है, इसमें भी हमें तेरह डायमीटर का लेना है, पार्ट then okay. छोटे छोटे पार्ट्स हैं, अभी क्या इसमें ज़्यादा दम नहीं है, मुझे ये बताना भी नहीं चाहिए actually. 13 diameter and then okay. कितना एक्सट्रूजन है? 63। ओके, मिड प्लेन चाहो तो कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर हम लोगों को 0.5 का फिलेट ले लेना है। ओके, ये हमारा रहेगा plain white chromium plate. See, ये रहेगा मेरा माउंटिंग पिन, सातवां नंबर का पार्ट है, माउंटिंग पिन, एंटर। अच्छा, ये भी हो गया। अब दो पार्ट्स बच गए हैं इस, अच्छा तीन पार्ट्स हैं और ये छोटा सा है, तो एक 8 और एक 13 डायमीटर का हमें सर्कल ले लेना है, बस हो जाएगा काम हमारा। यहाँ से आप स्केच में जाओ, दो सर्कल लेंगे, रिवॉल्व यहाँ पर नहीं ले रहा मैं, एक्सट्रूजन का इस्तेमाल करूंगा। 8 और 13, 8 लेना है और इसको हम 13 लेंगे, ठीक है। ओके, फिनिश, स्पेस, आइसोमेट्रिक। यहाँ से छोटे वाले को कितना करना है, 1 सेकेंड, इसको पहले आप यहाँ से डिलीट कर दो और छोटे वाले को ले लो। छोटे वाले को कितना करना है, 142 और सॉरी एक सौ बिरासी एंड बाईस, 182 प्लस 22, और इसको हम ले लेंगे मिड प्लेन। सो जो भी है ये आ चुका है, ओके। और फिर हम यहाँ पर जाते हैं, स्केच को सिलेक्ट करेंगे और इसको लेंगे। इस बार बड़े वाले को कितना लेना है, एक सौ बिरासी, वन एटी टू, और इस बार हमें मिड मिड प्लेन को भी अगेन ले लेना है। बस बात, बात खत्म हो गई हमारा। सी अगेन हम यहाँ से वाइट और ये ले लेते हैं। देख लीजिए एंड में इधर कुछ फिलेट विलेट तो नहीं दिया है। इफ यू वांट 0.2 का ले सकते हो तो ले लो। Select this face and this face as well. Okay, समझे, ये छोटे छोटे चीजें हैं। टर्निंग शाफ्ट, सेव इट। ये हो गया मेरा आठवां नंबर का part, turning O S H A F T. Okay, अगला क्या है, ये वाला माउंटिंग शाफ्ट। ये भी बिल्कुल सिंपल है। नया फाइल, पार्ट, देन ओके।
स्केच ये लिया मैंने प्लेन, यहाँ से हम लोगों की सेंटर लाइन की ज़रूरत पड़ेगी, ऐसा और ऐसा। ओके ओके, सिंपल है, ज़्यादा इसमें लॉजिक नहीं, इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी में जा रहा हूँ, ठीक है। एक दो, फिर यहाँ से तीन चार, फिर यहाँ से ऐसा। ओके, नाउ आर्क लेना है तो आप ऐसे ले सकते हो, नहीं तो हम क्या करेंगे, थ्री पॉइंट आर्क का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। ये हो गया और ये हो गया, ठीक है। अभी इसके सेंटर को पकड़ो, इसके साथ हमें कोइंसिडेंट कर देना है। अभी डायमेंशन डालते हैं, चलिए। तो ये मेरा बाईस का है, आप यहाँ ट्वेंटी टू डाल दो। ओके, टोटल अट्ठाईस है, यहाँ यहाँ ट्वेंटी एट। ओके, फिर ट्वेंटी का है ये ट्वेंटी एट, ये ट्वेंटी हो गया, फिर सिक्सटीन हो गया, ये और ये ट्वेंटी हो जाएगा, और फिर ये और ये सिक्सटीन हो जाएगा। उसके बाद ये तीस, ये पच्चीस, ये तीस और ये मेरा पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, और ये एक सौ पचपन, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ एक सौ पचपन। गुड, बात फिनिश, इतना ही तो है, बाकी का काम हम बाद में करेंगे। यहाँ पर थ्रेडिंग कॉस्मेटिक थ्रेड है, ये मेरा सिक्स का है तो सिक्स लेने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर ऑलरेडी हमारा, अच्छा ये फाइव पॉइंट समथिंग आ रहा है, मतलब इसको क्या करना होगा हम लोगों को, ये जो सेंटर लिया था हमने कोइंसिडेंट किया था वो हम लोगों को हटाना पड़ेगा, नहीं तो रहने दीजिए, कोई इशू नहीं है। आ, ठीक है, कोई इशू नहीं। चलिए फिनिश। स्पेस आइसोमेट्रिक, यहाँ से फीचर एंड then revolve, ये हमारा हो गया। यहाँ से अगेन हम plain white and chromium plate see, और एक होल लेना है हम लोगों को, यहाँ फ्रंट प्लेन स्केच, एक सर्कल कुछ इस तरह से, देन स्मार्ट डायमेंशन कितना लेना है, थर्टीन पॉइंट जीरो फाइव, क्योंकि थोड़ा क्लियरेंस होना चाहिए है ना, इसलिए ये जीरो फाइव दिया गया है, नहीं तो यहाँ पर तो हमें थर्टीन का ही लेना है वो, ठीक है, थोड़ा सा टॉलरेंस होना चाहिए। बाईस का है टोटल, ये हमारा twenty two. Finish. Space and isometric, यहाँ से extruded cut, both side सी ये देख लो। ओके, और क्या बच गया है बॉस, यहाँ पर हमें वन इंटू फोर्टी फाइव का चैम्फर डालना है, तो यहाँ वन इंटू फोर्टी फाइव का चैम्फर ले लेना है। वन डाल देता हूँ यहाँ पे और ये फेस ले लिया मैंने। ओके, नाउ यहाँ इंसर्ट कॉस्मेटिक थ्रेड, इधर जाना है एनोटेशन, कॉस्मेटिक थ्रेड में जाता हूँ। कितने का लेना है, एम सिक्सटीन का लेना है, ठीक है भाई, एम सिक्सटीन ये ले लेता हूँ मैं, एम सिक्सटीन इंटू टू का ले लेता हूँ, चलेगा। ओके, नाउ ये अप टू नेक्स्ट लिया गया है और यहाँ से हम इसको शो कर देते हैं। इधर से ये लिया और यहाँ से जाके ऑन कर दिया। See looking nice. Finally almost हम लोग एंड तक आ चुके हैं। इसका नाम है mounting shaft, control S, part number nine, mounting shaft, then enter. And the last one is knob. See, this is the knob here. बिल्कुल सिंपल है, हम लोगों को ज़्यादा पापड़ नहीं बेलना इसमें। चलिए इसको हम बनाते हैं और स्केच ये लिया। ध्यान रखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, ये ले लेता हूं मैं सेंटर पॉइंट स्ट्रेट स्लॉट, कुछ इस तरह से हमने ले लिया। ओके, नाउ देखिए यहाँ जो दिया गया है रेडियस 5.5 दिया है, रेडियस 5.5, 5.5। ओके, एक लाइन ले लेता हूं मैं यहां से यहां तक और एक एक्सिस ले लेना है जहां से हम उसको रिवॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो यहां से मैंने इसको ऐसे ले लिया एंड then डायमेंशन करेंगे। ये रहा मेरा 4.05, ओके 4.05, 4.05, 05 is the tolerance. और ये आर सिक्स लिया गया है, मतलब सेंटर से यहाँ तक, क्या यहाँ से यहाँ तक कितना है, सिक्स का ले लो, यहाँ से दिया गया है। बस इतना ही काम करना है। इस रीजन को हमें सेलेक्ट करके इस एक्सिस में रिवॉल्व कर देना है, काम हो जाएगा फिनिश। देखिए अभी कैसे करता हूं मैं, इसको सेलेक्ट करना है और एक्सिस ऑफ रिवॉल्यूशन ये रहेगा। थिकनेस को ऑफ रहने दीजिए, हमें ज़रूरत नहीं। ये काम हो गया, सी। एंड देन आप यहाँ से जैसा मन करे ले लो। अगर आपको यहाँ से कुछ दूसरा चाहिए, डार्क वार्क चाहिए तो ले सकते हो, कोई इशू नहीं। यहाँ से मैंने ऐसा कुछ कर दिया, समझे। और इस फेस में अगर आप दूसरा चाहते हो तो भी ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो आपकी मर्जी है। टेक्सचर वगैरह मैंने कुछ नहीं लिया इसमें, बस ब्लैक कर देता हूँ, सी। और आपको ये दूसरा चाहिए तो आप वो भी ले सकते हो कलर। जैसे कि मैं बताता हूँ, यहाँ पर कुछ अलग चाहिए हम लोगों को, तो यहाँ पर मैं अप्लाई करता हूँ, सी।
और ये रिवॉल्व नहीं, ये फेस ले लिया मैंने और ये फेस देखो वाइट हो गया। तो उसी तरीके से आप इसको भी ले सकते हो, फेस ले लिया और फिर इधर घुमा के इस फेस को ले लेते हैं, समझे। तो ये देख लीजिए, तो इधर जो है वो शाइनी रहेगा क्रोमियम प्लेट का और इधर कलर मेरा ब्लैक रहेगा। चलिए इसको मैं कर देता हूं कंट्रोल एस, दस नंबर का पार्ट रहेगा knob, K N O B, enter. तो फाइनली हमने दस पार्ट्स जो हैं वो बना लिए हैं और इसमें कुछ बचा तो नहीं है, एक पार्ट बच गया है, ये जो है वॉशर के साथ में नट, ठीक है। तो ये हम लोग रेडीमेड का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो ये आ चुका है हम लोग असेंबली के टाइम पे, ठीक है। तो ये हम लोग अभी थोड़ी देर में असेंबल करेंगे, ओके। चलिए अब हम लोग फिर असेंबली करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए बिल्कुल सिंपल है। सबसे पहले मैं इस पार्ट को इंसर्ट करूंगा, ठीक है, फिर ये, फिर ये, फिर ये सब, फिर ये करेंगे, ठीक है। या तो आप ये भी पहले इंसर्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहीं से हम शुरुआत करेंगे, इसको ही ले लेते हैं पहले, ठीक है। तो मैं एक नया फाइल लूंगा, assembly, then okay. First part को हम पहले इंसर्ट करने वाले हैं। ये हम कंट्रोल प्रेस कर देंगे और स्क्रॉल आगे करेंगे तो ये थोड़ा बड़ा हो जाता है। सी, ये ले लिया मैंने फिक्स्ड जॉ, क्योंकि ये फिक्स है इसलिए मैं इसको पहले ले रहा हूँ। आप चाहो तो यहाँ ऐसे ही रख सकते हो, नहीं तो एक और चीज़ यहाँ पर है, आप ओरिजिन को ऑन कर सकते हो और इस ओरिजिन के साथ में इसको चिपका सकते हो। सी, तो ये हमारा बिल्कुल ओरिजिन में हो जाएगा। बाद में आप इसको फिर से ऑफ कर दीजिए। ये हमारा पहला काम हो चुका। ये बाय डिफॉल्ट हमारा फिक्स रहेगा, बट ओरिजिन में फिक्स रहेगा, ठीक है। स्पेस करके आप आइसोमेट्रिक कर लो एक बार। दूसरे काम कर लेते हैं अब, जरा देखिए क्या करना है। सो यहां पर मैं इंसर्ट में जाता हूं और जरा ध्यान से देखिए अब हम लोगों को क्या लेना है। सो ये वाला लेना है, ठीक है। ये देखिए माउंटिंग शाफ्ट है हमारा, this is mounting shaft, okay. तो चलिए माउंटिंग शाफ्ट को ले लेते हैं और इसको आप जरा रोटेट कर लो जेड एक्सिस में। सी, इसको ऊपर चाहिए, यहीं से मैंने घुमा दिया, देन ओके कर दिया। यहां से हमने इसको प्लेन वाइट ले लिया, ओके। अभी देखिए इसको क्या करना है। सो मैं लेता हूं मेटिंग, इसको पकड़ेंगे और इसको पकड़ेंगे, ये देख लीजिए कॉन्सेंट्रिक, ओके। आपको सेंटर में लेना है तो ले सकते हो, एडवांस में जाइए, विड्थ में जाइए, सेंटर में जाइए। सेंटर में क्या करना होगा, इसको और इसको पकड़ लेंगे और फिर आप इसको सेलेक्ट कर लो, तो ये बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा। सी, ये देख लीजिए, परफेक्टली डन। अब ये ऊपर नीचे हो सकता है, बाद में मैं बताता हूं क्या करना है इसको। सो एक काम हो गया, इसको फिनिश करेंगे। <clears throat> कंट्रोल प्रेस करके इसको ड्रैग करेंगे, दूसरा कॉपी बन गया। फिर से हम वही काम करने वाले हैं। इसको इसके साथ मैंने कॉन्सेंट्रिक किया, फिर आप क्या कर लो, यहां से एडवांस ले लो, विड्थ, और मैंने इसको और इसको सेलेक्ट किया, फिर मैंने इसको सेलेक्ट किया। सी, ये देख लीजिए मेरा सेंटर में आ चुका है। देन ओके ओके। अब ये पूरी तरह से हमारा फिक्स नहीं है, बट हो जाएगा, डोंट वरी। अब इन दोनों को फिक्स करने के लिए हमें क्या करना है, ये देख लीजिए, ये जो है ना, ये पार्ट हमारा लेना है नाइन नंबर वाला। तो यहाँ के हिसाब से देख लीजिए कौन सा नाइन नंबर वाला है, सो बताता हूं। तो आई थिंक ये वाला माउंटिंग पिन है हमारा, यहाँ पर ये देख लीजिए तेरह दिया हुआ है ना, यहाँ पर भी तो तेरह का ही था। सी, तो ये हमें लेना होगा इंसर्ट, ये रहा मेरा माउंटिंग पिन, सी, और आप इसको इसके साथ चिपका दीजिए। ओके, क्या बाकी रह गया, इसमें भी हमको विड्थ लेना है तो ले सकते हैं। विड्थ लिया, इसको सेलेक्ट करो, फिर इसको सेलेक्ट करो, फिर इसको सेलेक्ट करो, एंड अगेन इसको सेलेक्ट करो। ये देखो परफेक्टली फिट। डिस्टेंस हमें पूरा जानकारी होता तो मैं इसके साथ कोइंसिडेंट भी कर सकता था। ये हमारा पूरी तरह से हो गया है फिट। ओके, नाउ इस जगह पर देखिए हमारा ये पार्ट है, मतलब दिस वन मूविंग पिन। ये हमें ध्यान, ध्यान में रखिए जरा सा। ये तेरह का है टोटल, टोटल जाएगा, देख लीजिए कैसे करना है। सो इंसर्ट, और ये ले लिया मैंने। अब इसको मुझे रोटेट करना है थोड़ा, तो वाई एक्सिस में मैं रोटेट कर देता हूं कुछ इस तरह से। मेटिंग, इसको सेलेक्ट करो, इसको सेलेक्ट करो, ओके। उसके बाद इस फेस को सेलेक्ट कर लेना है, फिर इस फेस को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये देख लो हमारा काम हो चुका है। Then okay, then okay again, see हो गया इतना काम। यहां पर नट वट हम रेडीमेड ले सकते हैं, डोंट वरी अबाउट इट। अब नेक्स्ट काम क्या करना है, सो देखिए यहां से ऊपर जाएंगे हम जरा, सी, उसके बाद ये हमें डालना है, समझे। तो चलिए फिर इंसर्ट कंपोनेंट, इस पार्ट को लेते हैं, ओके क्लिक कर देंगे, मेटिंग, इसको सेलेक्ट, इसको सेलेक्ट, ओके।
और हम इसको सेलेक्ट करते हैं इसके साथ। ओके, ये देखिए परफेक्टली बैठ गया सब अपने जगह पर। इस फेस को लेता हूँ, फिर इस फेस को ले लिया मैंने, ये देख लीजिए। Okay, see perfectly done. Okay ठीक, अब ये इधर उधर नहीं हिलने वाला है। <laughs> क्लियर? चलिए ओके नाउ ठीक है, अब बढ़ेंगे आगे। यहाँ पर लगता है कि सेक्शन करके देखेंगे ज़रा हम लोग। ये देखो गैप नज़र आ रहा है थोड़ा सा, तो यहाँ मुझे लगता है बुश वगैरह होगा थोड़ा, है कि नहीं? ठीक है ना, बुश वगैरह होना चाहिए, नहीं तो इसका डिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, जो कि यहाँ पर तो नहीं दिया हुआ है, समझे ना। <clears throat> कौन सा पार्ट है इधर? ये वाला है ना, ये वाला है। तो ये देखो तीस पच्चीस दिया हुआ है, ये थोड़ा सा आप लंबा ले सकते हो। और यहाँ इसको दिया हुआ पैंतीस, तो मैं पैंतीस कर सकता हूँ, समझे ना, पच्चीस के जगह पैंतीस कर देता हूँ। चलो तो कैसे करेंगे, इसको कैंसिल करते हैं। इस पे गए हम ओपन, और इस पे जाएंगे, ये देखिए पच्चीस के जगह हम पैंतीस कर देंगे, हमारा काम हो गया। सेव कर दो, काम हो गया फिनिश। तो यहाँ से नो कर दो, ये देख लो परफेक्टली बैठ गया, हाइट तो बैठ गया। और डायमीटर हम लोग मैच करना चाहें तो डायमीटर भी मैच कर सकते हैं, नहीं तो हम लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पर एक बुश डालना होगा, समझे। तो मैं ऐसा ही बोल रहा हूँ, आप ये देख लो, आप चाहो तो यहाँ पर बुश डाल सकते हो, नहीं तो इसके बराबर हम इसको भी डायमीटर कर, कर सकते हैं। जैसे ये मेरा कितने का है, बीस का है, समझ में आ रही बात। और यहाँ पर दिया हुआ है बाईस का, तो आप वो भी ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। मैं यहाँ से फिर से गया ओपन, इस पे सिलेक्शन की मैंने, और ये मेरा कितने का है, सोलह का है ना, I think ये मैंने वन सेकेंड, इसको स्केच में जाएंगे हम लोग, स्केच में गए, सी ये मैंने सोलह लिया, ये मैंने बीस लिया, तो इसको मैं बाईस कर देता हूँ बस। तो जो लगता है आप ले सकते हो, थोड़ा बहुत अगर क्लियरेंस चाहिए तो आप रख लेना। सेव, यहाँ से आप असेंबली में चले जाओ, यहाँ से नो कर दो, ये देखिए बिल्कुल फिट हो चुका पूरा। तो अगर थोड़ा बहुत डायमेंशन वगैरह इधर उधर हो जाए तो हम असेंबली में उसको ठीक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये काम तो हमारा हो चुका। अब आगे बढ़ेंगे हम लोग, यहाँ से इंसर्ट कंपोनेंट, ब्राउज, ब्राउज में जाने के बाद हमने स्पिंडल लिया, मूवेबल जॉ, और इसको ले लेता हूँ, और बाद में थ्री एम एम का पिन भी ले लेता हूँ। यहाँ से मैंने इसको इसको, इसको और इसको। एक और पार्ट लेना है तो वो भी ले ही लेता हूं मैं। ब्राउज दिस वन, ठीक है, ओके। चलिए फिर इसको मैं सही जगह पर थोड़ा फिट कर लेता हूं। अभी इस फेस को लिया, सिलेक्शन किया और मेट में गए, इसके साथ, इसके साथ मैंने टच कर दिया, काम हो गया। अब देख लो जरा और क्या करना है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एडवांस में जाता हूँ, विड्थ ले लिया, सेंटर्ड ले लेता हूँ। सेंटर्ड में मैंने क्या किया, इस फेस को सिलेक्ट किया, फिर इस फेस को सिलेक्ट करता हूँ और बाद में इस सिलेंड्रिकल फेस को सिलेक्ट कर लिया, तो ये ऑटोमेटिक हमारा सेंटर में आ गया। सी, ओके ओके। अब मैं कंट्रोल प्रेस करके इसको ड्रैग करूंगा, ये हो गया हमारा कॉपी। डायरेक्ट आप मेट में जाइए, इसको सेलेक्ट कीजिए, इसके साथ इसके साथ कॉन्सेंट्रिक कर दीजिए। और मैंने इसको थोड़ा ड्रैग किया, फिर इस फेस को ले लो और इसके साथ इसको कोइंसिडेंट कर दो। सी अगेन कौन सा पार्ट लेना है, ये वाला लेना है, इसको सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, ओके। नाउ यहां से ड्रैग करके थोड़ा सा इन दोनों को भी कोइंसिडेंट कर दो। चलिए इतना काम हो गया हमारा, बस। अब आप इसको ओके कर देना है, ओके कर देना। अभी देखिए जरा इसको मैं रोटेट कर लेता हूं और यहां पर, यहां और यहां इस जगह पर हम लोगों को स्क्रू मेट करना होगा, समझे। थोड़ा नजदीक लाता हूं मैं, आप चाहो तो कॉन्सेंट्रिक कर लो पहले, नहीं तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हो। जैसे कि यहां से मैं टेम्पररी एक्सिस को ऑन करता हूं इधर से, और मेटिंग में गया, यहां से mechanical मेट में जाता हूं, ये लिया स्क्रू। अब पिच कितने का था, सिक्स का ना, तो आप इस एक्सिस को सिलेक्ट करो और इस एक्सिस को सिलेक्ट करो, ये देख लो यहां पर पिच डाल दो सिक्स का, ओके ओके। घुमा के देखता हूं प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं। उससे पहले आप एक्सिस को ऑफ कर लो। तो यहां से हम जरा ये देख लो प्रॉपरली हमारा काम कर रहा है। सिक्स का पिच डाल दिया है, इसलिए आप चाहो तो कम भी कर सकते हो। यहां से मैं तीन का भी कर सकता हूं, लेकिन तीन सही नहीं रहेगा। और यहां से डिस्टेंस रिवॉल्यूशन, डिस्टेंस सिक्स का रख लेता हूं, ठीक है, ओके। देखते हैं अभी कैसा हो जाएगा, सो देखते हैं।
ये हमारा प्रॉपरली काम कर रहा है, ठीक है, ओके, ठीक है। अब नेक्स्ट काम क्या है सो देख लीजिए, इसको इधर हमें डालना है। तो ज़रा गौर से देखिएगा हमें क्या करना है। सो सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें, बस हम लोगों को इसको पकड़ना है और इसके साथ कॉन्सेंट्रिक करना है, ओके। और फिर हम इसको थोड़ा नीचे लेते हैं, इसको पकड़ के आप इसके साथ यहाँ पर टच कर दीजिए, ओके। Now what, इन दोनों को मैं पहले पैरेलल करके चेक करता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैंने पैरेलल लिया और ओके किया, ओके किया। अभी मैं ज़रा इसको ऊपर लेता हूँ, सी यहाँ पर ये परफेक्टली फिट हो चुका है, ओके, ठीक है। ये मैंने पैरेलल कर दिया इस फेस को इसके साथ, और ये हमारा काम ऑलमोस्ट डन है। ये देख लीजिए मेरा ऊपर जा रहा है, नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे आ रहा है। अभी देखिए यहाँ पर अगर मैं ऊपर उठाता तो ये देखो इंटरसेक्ट होते हुए आर पार चला जा रहा है, और इसको भी मैं ले रहा हूं तो ये भी आर पार हो जा रहा है, तो ये नहीं चाहिए। और उससे पहले मैं जरा इसको यहां पर घुसा देता हूं, मीटिंग ये और ये ले लिया मैंने, ठीक है। सी अब जो लगता है आप यहां से इसके साथ कोइंसिडेंट कर दीजिए, सी इस तरह से आर पार चला गया क्या, तो मुझे लगता है थोड़ा सा अंडू कर लेता हूं मैं, और मैं यहाँ से एडवांस में जाता हूँ और विड्थ ले लेता हूँ। मैंने इसको सेलेक्ट किया, फिर इसको सेलेक्ट किया, फिर बाद में हम इस फेस को लेंगे और इस फेस को लेंगे, तो इक्वल इक्वल हमारा सी, ओके ओके। अब एक और प्रॉब्लम हम लोगों को फेस करना है क्या, सो देखो ये जो जॉ है वो यहां टच होके रुक जाना चाहिए, समझे, और यहां पर भी टच होके रुक जाना चाहिए। तो उसके लिए हम डिस्टेंस में लिमिट डालने वाले हैं, और वो लिमिट हम कैसे डालेंगे बताता हूं, डोंट वरी। अभी सबसे पहले तो मैं क्या करता हूं, यहां पर जाइए और मैंने इस फेस को आ, यहां से नहीं, मैं क्या करता हूं इस फेस को सेलेक्ट करता हूं। ये नजर तो नहीं आ रहा यार, रुक जाओ मैं थोड़ा ऊपर लेता हूं। इसको सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट किया, ये टच तो हो गया, बट मैं यहां पे क्या करता हूं, यूज फॉर पोजीशन ओनली, यानी इसमें कोई रिलेशन नहीं आएगा। ओके ओके, देखिए लास्ट में हमने कोई भी कोइंसिडेंट नहीं आया। अभी हम थोड़ा डिस्टेंस मेजर कर लेते हैं। ये लिया मेजर और यहां से लेकर के यहां तक डिस्टेंस मैंने मेजर कर लिया। इसका टोटल हाइट देख लीजिएगा, टोटल वर्टिकल हाइट कितनी है बॉस? तो हम लोगों को ये देख लो, सेंटर डिस्टेंस 90.7 दिया हुआ है, समझे ना, 90.7 का है, ठीक है। आई थिंक ये सही है क्या या गलत है? आ, 90.03 दिख रहा है यहाँ पे डी वाई, ठीक है, ये वाई डिस्टेंस दिख रहा है इधर, वाई डी वाई 19.03 का डिस्टेंस है, ओके। तो अब मैं आराम से इसमें लिमिट डाल सकता हूं। अभी देखिए कैसे करना है। मेट में गया, ये एडवांस ले लेना है। एडवांस में ये देखिए मेरा डिस्टेंस का है, और डिस्टेंस में ये तो 1 डिग्री का है, ये मैक्सिमम कितना डाला है नाइन्टी थ्री पॉइंट नहीं, नाइन्टी पॉइंट कितना था, जीरो थ्री, नाइन्टी पॉइंट जीरो थ्री का, और मिनिमम जो है यहां पर मैं जीरो कर देता हूं। ये डजेंट मैटर, ये 10 रहने दो 20 रहने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसको और इसको दोनों को मैं सेलेक्ट कर लेता हूं, ओके। ये जो 20 डाला है मैंने वो करंट डिस्टेंस है, मैक्सिमम जाएगा 90.03 तक और मिनिमम 0 टच होके रुक जाएगा। दिखाता हूं मैं आपको भी। देखिए अभी मैं यहां से खींच रहा हूं, ये देखो रुक गया मेरा, यहां पर जाके रुक गया, और ऊपर भी जाएंगे तो यहां पर जाके रुक रहा है हमारा। ये देखो मैं इसको ऊपर प्रेस कर रहा हूं बट ये जा नहीं रहा है, क्यों? क्योंकि मैंने लिमिट सेट कर दिया है। तो ये कमाल का चीज है। सी ये देखो, अब देखिए यहां से मैंने इसको आइसोमेट्रिक किया, अभी मैं इसको ऊपर लेता हूं, ये देख लीजिए, सी ऊपर नीचे हो रहा है, ओके। तो ये प्रॉपरली हमारा काम कर रहा है, समझे ना, ओके। अच्छा, अब इसमें एक और चीज बच गया है, हमें यहां पर नट डालना है, समझे ना, कितने का नट डालना है, तो ड्राइंग में देखेंगे हम जरा। और कौन सा है भाई, ये वाला हमें लेना है, सी एम सिक्सटीन का लेना है, समझे, मशीन थ्रेड दिया गया है, एम सिक्सटीन ले लेते हैं। तो उसके लिए मैं यहां पर जाता हूं, tool box, add in now, और यहां से आप कुछ भी ले लो, आईएसओ भी ले सकते हो, एनसी मैट्रिक। मैं यहां पर आईएसओ ले रहा हूं, बोल्ट्स एंड स्क्रू है, नट्स ले लेता हूं, नट एंड फाइन कुछ भी ले लो, हेक्सागन नट भी ले सकते हैं हम लोग। और यहां पर हम लोगों को एम सिक्सटीन वाला चूज करना है, यहां पर कोई भी टाइप ले लेते हैं हम लोग, स्टैंडर्ड तो नहीं दिया हुआ, चलो ये वाला ले लेते हैं, ड्रैग करते हैं और यहाँ पर आपको डिटेल्स बताएगा। तो यहाँ पर एम सिक्सटीन लेना है हम लोगों को। सी ओके ओके आप चाहो तो डायरेक्टली यहाँ पर भी प्रेस कर सकते हो। इधर जाइए, ये देख लो ऑटोमेटिक हमारे, हमने इसको ले लिया। और ये देखो मेरा एक्सिस दिख रहा है, नीचे आते हैं तो फेस भी दिखेगा। बाकी ये जो बच गया उसको आप डिलीट कर सकते हो। लेते समय ही आपको ये कर लेना चाहिए। सी ये देख लो परफेक्ट डन। एक और हमें नट यहाँ इंसर्ट कर लेना है सी इस जगह पर। तो इसका जो डायमेंशन है वो आप देख सकते हो, एम सिक्स का लेना है तो आप एम सिक्स का नट ले लो। यहाँ पर जाता हूँ मैं, tool box, add in now, और यहाँ हम लोग आईएसओ ले लेते हैं, और ये रहेगा मेरा नट्स और हेक्सागन नट्स, और यहाँ से मैंने इसको ही ड्रैग किया, डबल क्लिक करता हूँ या तो ड्रैग करके भी ले सकते हैं। सी ऐसा कुछ आ रहा है। अब लेने के बाद देखिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर डेटा आएगा, इधर आपको थोड़ा एम सिक्स ले लेना है, ये काफ़ी छोटा हो जाएगा, ये देख लीजिए, ठीक है ना। और ये इधर आ गया है, अभी मैं यहाँ पर इसको नहीं ले पा रहा हूँ, मैं ओके करता हूँ पहले, उसके बाद फिर से यहाँ पर जाता हूँ। सी यहाँ पर जाइए और थोड़ा इस फेस के नज़दीक आइए, तो आपको दो चीज़ें दिखाई देंगी, एक है कोएक्सियल और फेस। तो आपको यहाँ पर बस क्लिक कर देना है, आपका काम हो जाएगा। सी ये देख लीजिए, यहाँ पर आपको क्लोज कर देना है, इसको आप डिलीट कर दीजिए, आपका काम हो जाएगा। ये देख लो परफेक्टली बैठ गया ना हमारा। सी तो ये हमारा कंप्लीट हुआ। ओके अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर चेक किया तो ये देखिए ये प्रॉपरली बैठ नहीं रहा है, मतलब ये इंगेजिंग नहीं हो रहा है इन दोनों के बीच में। तो इसको हम लोग अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं पहले सेक्शन करके चेक करता हूँ क्या ये प्रॉपरली आया है कि नहीं आया है। सो और आप देख सकते हो यहाँ पर टीथ टू टीथ इंगेजमेंट नहीं हो रहा है। आप देखेंगे तो थोड़ा हम लोगों को इंगेजमेंट सही नहीं लग रहा है। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, बस इधर ज़्यादा अंदर चला गया है और इधर तो डायमेंशन में हमें थोड़ा सा चेंजेस करने होंगे, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है। तो आप चाहो तो कर लेना, नहीं तो मैं ही कर देता हूँ। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कि ये मैं तीन लेना है, लेकिन ये देखो तीन का 1.5 ऊपर दिख रहा है और 1.5 नीचे दिख रहा है, समझे? तो उस हिसाब से हमें मॉडिफिकेशन करना होगा। तो मैं थोड़ा आपको दिखा देता हूँ इसको कैसे करना है। सो नथिंग टू वरी, बस इसको क्लिक करना है, ओपन में चले जाइए। यही तो एडवांस सॉफ्टवेयर का फ़ायदा होता है, हम कभी भी उसको एडिटिंग कर सकते हैं। सो नथिंग टू वरी, समझे? यहाँ पर जाना है, स्केच में जाना है और यहाँ एडिट करेंगे हम लोग, हम कभी भी उसको एडिटिंग कर सकते हैं। तो ये जो कोइंसिडेंट है इसको भी मैं थोड़ा शो कर देता हूँ ताकि हमें अंदाज़ा हो। तो यहाँ हमें 50% लेना है। अगर मैं इस रेक्टेंगल को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ तो चल जाएगा। ओके, अब मैं यहाँ सेंटर रेक्टेंगल ले लेता हूँ इस तरह से, तीन बाय तीन का लूंगा, समझे? इसको और इसको दोनों को हम इक्वल कर देंगे, नो नो प्रॉब्लम। और इसके सेंटर को पकड़ता हूँ और हेलिक्स को पकड़ता हूँ, यहाँ से मैंने पियर्स कर दिया। अब आप इसको तीन कर दो तो ऑलमोस्ट ये कुछ ऐसा ही है डायमेंशन के हिसाब से, ठीक है। तो नथिंग टू वरी, मैं बस यहाँ पर एडिट कर देता हूँ और ये हमारा अपडेट हो गया। तो आपको ड्राइंग के साथ मैच दिखेगा, मैचिंग यहाँ दिखेगी, ज़्यादा अंदर नहीं दिखेगा। सी, ये देख लीजिए परफेक्टली आ चुका है, सी मिलता जुलता है। तो हम लोगों को कभी भी एडिटिंग करना आएगा इसमें, अगर कुछ गलती हो जाए तो हमें फिर से रिक्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको बस सेव कर लो, नो प्रॉब्लम। तो याद रखिए ये 1.5 अंदर गया हुआ है, समझे? नथिंग टू वरी। एक और चीज यहां पर मैं क्लोज करता हूं, इसको यहां नो करता हूं। एक और काम कर लेना है हम लोगों को, इस पार्ट को ले लेना है। तो इसमें मैं क्लिक करता हूं, यहां से ओपन, और फिर बाद में इसको भी हमें थोड़ा सा मॉडिफाई करना होगा। तो आप यहां पर जाइए, हेलिक्स को पहले शो कीजिए और इस स्केच को एडिट करते हैं, ठीक है। उसी तरीके से हम लोगों को यहां पर भी एक सेंटर रेक्टेंगल लेना होगा। डिलीट कर देंगे इसको, यहां से सेंटर रेक्टेंगल कुछ इस तरह से, और दोनों को मैं इक्वल कर दूंगा और एक साइड का डायमेंशन मैंने तीन रख लिया और बाद में इसके सेंटर को सेलेक्ट करना है, फिर इस हेलिक्स को सेलेक्ट करना है, यहां से पियर्स कर दो, बस। तो इतना करने से आपका काम थोड़ा आसान हो जाएगा, सी, और इंगेजमेंट भी अच्छे से होगा। मैं अभी क्या करता हूं, हेलिक्स को हाइड कर देता हूं, सी, और मैं यहां इसको भी कंट्रोल एस कर दिया। यहां से सेव ऑल डॉक्यूमेंट भी कर सकते हो और सेव डॉक्यूमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। यहां इसको मैं क्लोज कर देता हूं, या कंट्रोल एस भी कर देंगे तो भी चलेगा। इसको मैंने क्लोज किया, यहां से नो करेंगे।
और ये हमारा एक अच्छा इंगेजमेंट होगा थ्रेड टू थ्रेड में। सो ज़्यादा कुछ नहीं करना था, बस थोड़ा सा हमें एडिटिंग करनी थी और ये हमारा काम हो गया सर जी, देख लो। अभी चलिए हम लोग इसका एक्सप्लोडेड व्यू क्रिएट करते हैं, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग इसका एक्सप्लोडेड व्यू जनरेट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ एक्सप्लोडेड व्यू में जाइए, इस नट को इधर ले लो, डन। अगला स्टेप क्या है, इन दोनों को मैं सेलेक्ट करता हूं, इसको और इसको, यहां से दोनों को मैं बाहर ले लेता हूं, ये भी हो गया डन। <laughs> अगला स्टेप क्या है, सो देखिए मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया, इसको, इसको, इसको और इन दोनों को और इसको, सबको सेलेक्ट किया, मैं ऊपर ले लेता हूं, यस सी, और यहां आपको डन कर देना है, शाबाश। उसके बाद क्या करना है, सो देखिए मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट किया, तीनों को मैं जरा ऊपर ले लेता हूं, यहां से डन किया, फिर इन दोनों नट को मैं लूंगा, ऊपर कर दिया, फिर यहां से इसको डन कर दिया। चलो बाकी कुछ नहीं रहा, आप इसको थोड़ा चाहो तो नीचे कर सकते हो, डन। अब जरा ध्यान से देखिए, मैंने इसको सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट किया, इस पे क्लिक करता हूं, अभी दोनों साइड मैंने ऐसा कुछ कर दिया, एंड then यहां से डन, इसको पकड़ के यहां पे क्लिक कर दो और इस डायरेक्शन में मैंने ले लिया एंड इसको भी डन कर दिया, सी, बस बाकी और कुछ नहीं है, ओके कर देते हैं। यहां पे हम लोगों को एनिमेट कोलैप्स कर लेना है, सी ये देख लीजिए हमारा परफेक्टली एक्सप्लोजन का एनिमेशन हो रहा है। समझ में आ रही बात? तो इस तरह से हम लोग इसको कर सकते हैं, ओके।